तो आज हम करने वाले एक स्वामी प्वार्वेंग की अन्बॉक्सिंग एंड गीबवे नहुसकार दोस्तों मैं हुई साल और आप देखेंगे टेक्नियस तर्वाज यूट्यूब चैनल तो चलिए सुरू करते हैं तो जैसा कि मैं आपको आज मैं करने वाला हूं ऑन्बॉक्सिंग पावर्वेंक की जो सौमी के तरफ से बहुत ही लेटिस्ट माडल है और बहुत ही यूनिक डिजाइन है इसका तो यह हमारे पास वह पावर्वेंक जिसका मैं बात कर रहा हूं सौमी की है यह पावर्वेंक 10400 mh की बैटरी है तो ज्यादा कुछ नहीं दिखाते हुए मैं आपको इसकी खास कुछ बाते बता दे रहा हूं जो मैंने इसमें देखी हुई है तो खोलने से पहले मैं आपको बता दो कि यह अगर आप एक अंडॉराइड मॉइल चार्ज कर रहें मतलब कि इस एमाई की आइपोन 5 एस में तो आप कर सकते हैं साधीय चार बार मतलब कि चार बार बैटरी फूल और फिर से 50% अगर करना चाहते हैं आप आइपैड मीनी पे तो आपकर सकते हैं एक बार ही क्योंकि फड़ागा चीज है जिसे पर बैटरी और वार्वेक्ड ज्यादा लेती है तो यह यह आपका powerbank माईस करने माला unboxing तो यह चलिए करते हैं करते हैं नो तो यह यार कफी अच्छा डिजाइन लग रहा है आपको पहले बता चुका हूं तो यह कुछ इस तरह का साइड है और यह है पीछे बैक का साइड यहां पर लिखा हुए दस है 400 mh की बैटरी है इसमें तो चलिए हम करते हैं इसे अंबॉक्स जल्दी से तो यह चलो भाई तुम साइड में तो यह रही यार कुछ बहुत ही यूनिक डिजाइन लग रहा इसका और पावर्बैंक का मेरे तरफ से तो यह रहा है और यह कुछ मैनुवल इसके मिल जाए यूजर्स मैनुवल यह चैनीज में लिखा हुए है क्योंकि यह सामी चैनीज का थो मारा यह यह आप पॉर्बैंट तो यह है ओर मेरा किया मेरा ऑर लाइट मे और मिलिए मैच्री ऑधना माइक्रवीं जिसे हम प्रवाइक चार्चार कसकते हैं और यह यह पोर्ट जिससे मोबाइल अपना चार्ज सकते हैं तो इसका काफी डिजाइन बहुत हलका है यह अब यहां पर देख सकते हैं दिखा हुआ बहुत ही फंट में 10-400 एमेज की बैटरी है और यहां पर मैं आपको कुछ दिखा देना वो लिखा हुआ है यह 3.6 बोल्ट की यह पूरी डिटेल इस पर लिखी है कुछ खाज डिटेल नहीं बस इसकी क्वाल्टी जो है यह माई की वह थोड़ी सी बनिया लगल रहे है यह तो यह इसके साथ यह फिक केबल यह फिर है सब्सक्राइब यह फिरी यह यह मैं लगा हूं गया इसमें लाँ लाँ है अब chart लेखाए ल हो एक मेरे पास टेबलेट है तो में उसे ब्चार्ज लाँ चिक करने मला हूं के तो आईए तो नकारद मैं अब तो अमस्ल судने हैं अब अब मैं कि बनिया है और मारे इसका उच्पोर्णा करने को संडे को किसे मिलना चाहिए और यह पंदा पूला को हर रोज देता रहता हूं एक जैन बंदे मात्रम झाल झाल